नमस्कार दोस्तों, Life Keeper चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, जैसे कि navratri में सभी भक्त माता की अनेक रूपों में पूजा करते हैं, माता रानी अपने भक्तों की पुकार जरूर सुनती है और सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखती है। दर्शकों, navratri के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है। महागौरी के सभी आभूषण और वस्त्र सफेद हैं, इसीलिए उन्हें श्वेतांबरधरा कहा गया है। इनकी चार भुजाएं हैं और इनका वाहन वृषभ यानी बैल है, इसीलिए इन्हें वृषारूढ़ा भी कहा गया है। इनके ऊपर वाला दाहिना हाथ अभय मुद्रा है तथा नीचे वाला हाथ त्रिशूल धारण किया हुआ है और ऊपर वाले बाएं हाथ में डमरू धारण कर रखा है तथा नीचे वाले हाथ में वर मुद्रा है। भगवान शिव को अपना वर बनाने के लिए माता ने घोर तपस्या की थी। उनकी कठोर तपस्या के चलते सभी जगह हाहाकार मच गया। ये देखकर भगवान शिव ने अपनी आंख खोल दी और माता से पूछा, है देवी, तुम्हें क्या चाहिए? तब माता ने भगवान शिव से शादी करने की इच्छा व्यक्त की तो यह सुनकर भगवान शिव ने कहा, है देवी, मैं तो एक तपस्वी हूँ। एक तपस्वी के साथ जीवन काटना आसान नहीं है। तुम किसी समृद्ध राजकुमार से शादी कर लो। लेकिन माता तो अपनी बात पर अड़ी थी। उन्होंने साफ कर दिया कि वह विवाह सिर्फ भगवान शिव से ही करेंगी। जब कहीं कोशिश के बाद देवी नहीं मानी तो उनकी ये जिद देखकर भगवान शिव पिघल गए और उनसे विवाह करने के लिए राजी हो गए। पति रूप में भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए देवी ने जो कठोर तपस्या करी, इस वजह से इनका शरीर काला पड़ गया था। लेकिन तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने इनके शरीर को गंगा के पवित्र जल से धोकर कांतिमय बना दिया और उनका रूप गौर वर्ण का हो गया। इसीलिए देवी का नाम महागौरी के नाम से भी जाना जाता है। मां महागौरी अमोघ फलदायिनी है और इनकी पूजा से भक्तों के तमाम कलमश धुल जाते हैं और पूर्व संचित पाप भी नष्ट हो जाते हैं। महागौरी की पूजा अर्चना, उपासना, आराधना बहुत ही कल्याणकारी है। इनकी कृपा से अलौकिक सिद्धियां भी प्राप्त होती हैं। दोस्तों, देवी भागवत पुराण के अनुसार देवी पार्वती अपनी तपस्या के दौरान केवल कंदमूल फल और पत्तों का आहार करती थीं। बाद में माता ने केवल वायु पीकर ही तप करना आरंभ कर दिया था। इसलिए इस तपस्या से माता पार्वती को महान गौरव प्राप्त हुआ है और इससे उनका नाम महागौरी पड़ा। वहीं दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार कालरात्रि के रूप में सभी राक्षसों का वध करने के बाद भोलेनाथ ने देवी पार्वती को मां काली कहकर चिढ़ाया था। फिर माता ने उत्तेजित होकर अपनी त्वचा को पाने के लिए कई दिनों तक कड़ी तपस्या की और ब्रह्मा जी को अर्घ्य दिया।
देवी पार्वती से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उन्हें हिमालय के मानसरोवर नदी में स्नान करने की सलाह दी। फिर ब्रह्मा जी के सलाह को मानते हुए मां पार्वती ने मानसरोवर में स्नान किया। इस नदी में स्नान करने के बाद माता का स्वरूप गौरवर्ण हो गया था, इसलिए माता के इस स्वरूप को महागौरी कहा गया। मां गौरी अपने हर भक्त का कल्याण करती हैं और उनको सभी समस्याओं से मुक्ति दिलाती हैं। navratri के आठवें दिन की पूजा देवी के मूल भाव को दर्शाता है। देवी भगवत पुराण में बताया गया है कि देवी मां के नौ रूप और दस महाविघाएं सभी आदिशक्ति के अंश और स्वरूप हैं, लेकिन भगवान शिव के साथ उनके अर्धांगिनी के रूप में महागौरी सदैव विराजमान रहती हैं। धर्म अनुसार माता की शक्ति अमोघ और सद्य फलदायिनी कही गई है। महागौरी की पूजा करने से जीवन में किए सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। पंडितों के अनुसार जिसकी कुंडली में विवाह से संबंधित परेशानियां हो रही हैं, उन्हें महागौरी की उपासना अवश्य करनी चाहिए। महागौरी की उपासना से शीघ्र विवाह संपन्न होने के योग बनते हैं। साथियों, ज्यादातर घरों में नवरात्र की अष्टमी तिथि के दिन कन्या पूजन किया जाता है। वहीं कुछ लोग नवमी तिथि के दिन भी कन्या पूजन करते हैं। शिव पुराण के अनुसार महागौरी को आठ साल की उम्र में ही अपने पूर्व जन्म की घटनाओं का आभास होने लग गया था। उन्होंने इसी उम्र से ही भगवान शिव को अपना पति मान लिया था और शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या भी शुरू कर दी थी। इसलिए अष्टमी तिथि को महागौरी के पूजन का विधान है। इस दिन दुर्गा सप्तशती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेष फलदायी होता है। जो लोग नौ दिन का व्रत नहीं रख पाते हैं, वे पहले और आठवें दिन का व्रत कर पूरे नौ दिन का फल प्राप्त करते हैं। माता की पूजा के बाद प्रसाद में हलवा, पूरी, सब्जी और काले चने विशेष रूप से बनाया जाता है। तो दर्शकों, इस प्रकार अगर आप navratri के नौ दिनों तक माता की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करते हैं तो आपके जीवन में सदैव खुशहाली बनी रहती है। माता रानी सब पर अपना आशीर्वाद बनाए रखती है। माता रानी किसी को भी खाली हाथ नहीं जाने देती है। तो दर्शकों, कैसा लगा आपको यह वीडियो? हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। कृपया अपना कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।